घर दिन हम बलातकार और यौन सोशन के चौकाने वाले और आवमान्विय कृत्यों के बारे में सुनते हैं आप सभी जानते है कि बलातकार कानूनी अफराद माना जाता है बलातकार तब होता है जब महिला की इच्छा के विरुद लिंग को योनी में जबर्दस्ती प्रवेश कराया जाता है पती पत्नी के बीच प्रेम के कारण सहमती से किया गया योन संबन बलातकार नहीं है जबकि जबर्दस्ती संभोग बलातकार है हैरान करदने वाली घटना में 21 साल के एक शक्स ने एक नाबालिग लड़की के साथ बलातकार किया आपको डिजिटल रेप कानून के बारे में बताता हूँ अब डिजिटल रेप क्या है? महिला के शरीर के अंगों जैसे योनी, गुद्दा, आदी में जबरदस्ती कर पेनेट्रेशन हातों की उंगलियों, पैरों की उंगलियों या किसी भी वस्तु का इस्तमाल करके करना या उंगलियों, पैर की उंगलियों या किसी अन्यवस्तू का उप्योग करके मुँ में भी जबरदस्ती गुशना डिजिटल रेप की शेणी में आता है पहले ऐसा कोई कानून नहीं था दिल्ली के प्रसिद्धन निल्भया रेप केस को याद करे जहां उसके साथ एक बस के अंदर 6 आदमियों ने बलातकार किया था और उसके गुप्त अंगों में एक रॉट डाली गई थी जिसके बाद उसकी मौत हो गई थी इसके बाद डिजिटल रेप का अपराद बना दिया गया 81 साल का ये शक 17 साल की नाबालिक लड़की से 7 साल से बलातकार कर रहा था ये तब से है जब लड़की महज 10 साल की थी और आदमी 74 साल का वह व्यक्ती एक आर्टेस्ट है जिसका हिमाचल प्रदेश में एक कार्या ले था उसके एक कर्मचारी ने अपनी नाबालिक बेटी को हिमाचल प्रदेश बेजा ताकि वह बैतर शिक्षा प्राप्त कर सके तबी से वह नाबालिक का योन शोशन कर रहा था बच्ची पिछले साथ साल से चुप चाप सेह रही थी पिछले एक साल से उसने बुड़े आदमी द्वारा किये गए अपरादों को आडियो सबूत रेकॉर्ड करना शुरू कर दिया बात में उसने इसे एक महिला के साथ साजा किया जिसने फिर बुड़े आदमी के खिलाफ शिकायत दर्ज कराई उत्तर प्रदेश के नॉड़ा में शिकायत दर्ज कराई गई पुलिस ने साक्षद देखकर बुड़े आदमी को गिरफतार कर लिया झाल झाल